23 सितंबर को राजिस्टान आरे नाहूल गांधी PCC में इस वक्त मौजूद हैं गोविन सिंग डोटासरा क्या कुछ के रहें सुनवाते हैं पदादिकारी जो बूत अद्देक्स हों मंडल अद्देक्स हों मंडल के बाद में ब्लोक अद्देक्स ब्लोक की कारेकारणी जिले की कारेकारणी प्रदीश की कारेकारणी ग्राम पंचायद के अद्देक्स वो तमाम लोग इस कारेकरम का हिस्सा होंगे कहने का मतलब कॉंग्रियूस पार्टी के संगठन का जो स्ट्रक्चर हमने इतने दिन से मैनत करके बनाया है बूत अद्देख से लेकर के उपर तक का वो तमाम लोग इस कार्यक्रम में पर्मुक रूप से भाग लेंगे और उनको कार्ड हम लोग वित्रित कर रहे हैं कार्ड जारी कर रहे हैं और वो सब लोग कोंगी उपस्तिती में हम चाते हैं राउल गांदी जी और खड़जे साब दोनु पधार करके इस नमीन जो भवन है जिसका हमने नक्सा तियार किया है चार मंजिला उस भवन का सिला नयास कार्यकरम हम लोग 23 तारीक का हमने तै किया है आज शाम तक उम्मीद करते हैं कि राउल गांदी जी की स्विकृति हमें मिल जाएगी खड़गे साब से बात हो गई है तो मौसली 23 तारीक को हम यह कार्यकरम करना चाह रहे है उसकी तैयारी के लिए हमने बैठक किया ERCP हमारा हक है हम लेके रहेंगे राश्टिय प्रियोजना गोशित कराके रहेंगे अगर यह नहीं करते हैं तो हम बनाके रहेंगे पूरी सरकार के तरफ से बज़ट भी हमने दिया है और देंगे और इसके लिए हम लोग 25 तारिक से एक यातरा निकाल रहे हैं जो इन 13 जिलों में जाएगी और 13 जिलों के लोग तमाम लोग उपस्तित रहकर के जहां जहां जैसे जैसे इस्तान निर्धार किया जाएगा वहाँ पर हम लोग उनको संबोदित करते वे जागरुपता पहलाएंगे और ये हम पूरी तरीके से भारतिय जनता पार्टि को अक्स्पोज करेंगे कि इन्होंने जान बूज करके चूँकि वसुंद्रा जी और गजेंदर शिंग जी के और वसुंद्रा जी और मोदी जी के अनवन है इसलिए वसुंद्रा जी के समय में बनाई भी DPR को वो आगे नहीं बढ़ाना चाहते हैं एक कारण और दूसरा कारण है कि हम बार-बार कॉंग्रेस पार्टी मांग कर रही है इसलिए वो इसका स्रे कॉंग्रेस को नहीं देना चाहते गजेंदर सिंग जी ने एक जगए मीडिया में ये बोल भी दिया कि आप तो हमारा राज बना दो फिर हम ERCP के लिए 45,000 क्रोड पे दे देंगे इससे ये साबित है कि उनको जनता की चिंता नहीं है तेरा जिलक के लोगों की जो पेजल की समस्या है सीचाई की समस्या है उसकी समस्या की चिंता नहीं है उनको केवल अपने राज बनानी की चिंता है इसलिए जनता आपने देखा होगा कि जब जब भारते जनता पार्टी के नेता उन्हीं इलाकों में गए हैं उनको विरोध का सामना करना पड़ा है अब हम लोग जाएंगे हम मांग भी करेंगे केंदर सरकार से कि वो हड़ दर्मिता छोड़े और ये राश्टी फ्रीजना गोसित करें और इसके साथ साथ हम वादा भी करेंगे कि हमने पैसा दिया है अगर बाहर सरकार नहीं बनाएगी तो हम राजस्तान की सरकार इस E.R.C.P. को पूरी करेंगी उसकी D.P.R. किसका पदियात्रा का हम रूट चार्ट प्रेज कॉन्फेरिंज करके बता देंगे पहले हम तेज तारी की तैयारी में लगे हैं और प्रेज कॉन्फेरिंज करके आपको बाकाइदा पूरा रूट चार्ट बताएंगे तेरा जिलो में किस तरिके से हम लोग कहां-कहां सभाएं करेंगे क्या करेंगे वो रूट चार्ट बन रहा है एक सो एक टका दोका तो हर मुद्धर दिया एस पे विदिया बिरूजगारों को दू करोड को एक साल में नोखरी देने की बाज की ती उस पे भी दिया पेट्रूल डीजल के उपर एक्स्ट्रा सेस लगा कर गे लूट मचा रखे उस पे भी दिया किसानों की करजा माफी के मुद्दे के उपर भी उन्होंने दोखा दिया और किस प्रकार से पंदरा मैंने तक खून के आंसू उनको रुलाए गए उस पे भी उन्होंने जो प्रताड़नाई दी हैं जो तीन काले कानून उडियोगपती मित्रों को पायदा देने के लिए उस पे भी हमको दोखा दिया हमने हमारी सरकार ने मुख्यमंदरी ने ये लिखके दे रखा है कि जो राश्टिय करत बैंक हैं उनका वन टाइम सेटलमेंट करा दीजिए हम पूरा पैसा राजे सरकार देने को तयार है उस पे भी उन्होंने काम नहीं करके और उस पे भी दोखा दिया है और अब कभी गेराव यात्रा कभी जनाक्रोस यात्रा कभी परिवर्तन यात्रा तो देखिए जनाक्रोस में जन नहीं था आपस में आक्रोस था गेराव में कोई इनके साथ हो नहीं रहा था एक दूसरे का खुदी गेराव कर रहे थे और अभी जो परिवर्तन है वो तो ए लिवर्तन अपने नित्रित्व का कर रहे हैं जन्ता उनके साथ में नहीं है जन्ता गॉंग्रेस पार्टी के सरकार मुख्य मंत्रीजी की योजना हैं उसके उपर मोर लगा करके सरकार को रिपीट करना चाहती है और मन बना चुक ए पूरी तरीके से ये पूरे के पूरे केंदर के मंत्री और पूरे नेता देश के लोगों के अपने विवागों के काम नहीं करके और केवल चुनावी मोड में घूमते रहते हैं और ये बात अब जनता जान चुकी है किस प्रकार से मोदी जी मुद्दों से ध्यान बठकाने का काम करते हैं किस प्रकार से जो मूल मुद्दा है मेंगाई कम करने का बेरुजगारी कम करने का जो किसानों की जो वादे किसानों से किये थे उनको पूरा करने का और देश की जो हालात बनेवे हैं, जो समयदानिक संस्ताओं का दुर्पियो कर रहे हैं, उनको जो विरोध जहलना पड़ रहा है, उन सब मुद्दों से, चाइना ने कबजा कर रहा है हमारी जमीन पे, उन सब मुद्दों को बठकाने के लिए उस मुद्दों से, ध्यान बठ देखिए, जो प्रदेश की जनता ने मन बना लिया कि, गॉंग्रेश की सरकार ने बहुत अच्छा काम किया, आखरी का बजट भी 80% से ज्यादा दरातल पे उतरा है, और केंद्र की मोधी सरकार में 9 साल में एक विवादा पूरा नहीं किया, जिसमें ये ERCB भी उनका देश के प्रधान मंत्री का बोला वावादा था, भारतिय जनता पार्टी की वसुंदरा राजेजी की सरकार का बनाईवी DPR थी, उसके बावजूद भी फूरा नहीं कर रहे हैं, तो मैं समझता हूँ, ये सारे मुद्दे और हमारी गूट गवर्नेंस और हमारी योजना हैं, ये सब मिला करके राजस्तान में कॉंग्रेज की सरकार को रिप्रिट रहे हैं, यातरा में क्या केमल आप लोग अपसे बतारी कारियों को बदारे हैं, तो बिल्कुल हम उन लोगों को ये एक यूनिक कारेकरम होगा, आप देखना, आप साथ सी बनेंगे, हमारे बूत अद्दे हमारे नगर के अद्देक्स, हमारे वार्ड के अद्देक्स और हमारे प्रदेश की कारेकालनी, और फंटरल ओर्गेनाईजेशन और हमारे यूथ के जिला और लोकों के इनके फंटरल ओर्गेनाईजेशन के अद्देक्स करना, यानि जो संगठन का स्ट्रक्चर है, उसमें जो लीड करने वाले लोग हैं जो प्रमुक हमारे पदा दिखारी और कारे करता हैं वो लोग बाग